हेलो गाइस, इस video में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। आज की video में हम चेक करेंगे कि iPhone 13 की बैटरी हेल्थ को हम कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम सिर्फ iPhone 13 की बैटरी हेल्थ को इंक्रीज़ करें, जिस किसी भी iPhone की बैटरी हेल्थ ड्रॉप हो चुकी है आप उस iPhone की बैटरी हेल्थ को इंक्रीज़ कर सकते हो, और वो भी बड़े आसान मेथड से। और अगर मैं आपको खर्चे की बात करूं तो आप इसको फ्री में भी कर सकते हो अपने आप, और अगर आपको किसी और से करवाना है तो आपका मैक्सिमम से मैक्सिमम 2000 लगेंगे, कम से कम 1100 से 1200 लगेंगे। सो आप देख सकते हो मेरे फ़ोन की जो बैटरी हेल्थ है वो 69% है और काफ़ी ड्रॉप हो चुकी है, जिसके कारण मेरा फ़ोन इंपॉर्टेंट बैटरी मैसेज दिखा रहा है और मेरा फ़ोन iPhone 13PRO है। अगर आपके किसी भी iPhone की, जैसे iPhone 10, 11, 12 या इससे पीछे वाले आईफोन्स की बैटरी जो ड्रॉप हो चुकी है हेल्थ, या 15 प्रो मैक्स भी हो, सारे फ़ोन्स की आप बैटरी हेल्थ को इंक्रीज़ कर सकते हो। सो, सबसे पहले गाइज आपको करना क्या है, मैं आपको दो मेथड्स बताऊंगा। एक है फेक वाला, उससे क्या होगा कि सिर्फ बैटरी हेल्थ ही इंक्रीज़ होगी, उससे बैटरी बैकअप नहीं बढ़ेगा। सेकंड है जेन्युइन मेथड, उससे आपकी बैटरी हेल्थ भी इंक्रीज़ होगी और आपका बैटरी बैकअप भी कम्प्लीटली 100% हो जाएगा, जैसे ब्रांड न्यू बैटरी आपको चलती है, फ़ोन को यूज़ करने देती है, राइट। सो अब शुरुआत करते हैं फेक मेथड से। सो गाइस यहाँ पर मार्केट में ना काफ़ी सारे टूल्स आ गए हैं जो कि बैटरी हेल्थ को रीसेट करते हैं। सो स्पेशली टूल्स जो है ना कुछ इस तरीके के देखने को मिलते हैं। ये आप टूल देख लो सबसे पहले, ठीक है। सो यहाँ पर ये टूल आपको मार्केट से मिल जाएंगे अगर आपको खुद करना है। अगर आपको खुद नहीं करना तो आपका काम 100-150 में हो जाएगा मार्केट से, बाहर से आप सीधा बैटरी हेल्थ ही बूस्ट करवा लो। सो ये टूल काम कैसे करते हैं, हमें ना ये टूल को चार्ज लगाना होता है, ठीक है, और हमारी बैटरी, iPhone की बैटरी जो है ना इस टूल के साथ कनेक्ट करनी रहती है। ये आप देख लो कि ये बैटरी मैंने टूल के साथ कनेक्ट की है, ठीक है, और यहाँ पर सारी की सारी डेटा जो है ना यहाँ पर शो हो रहा है कि किस फ़ोन की बैटरी है, iPhone 8 की ओरिजिनल कितने एम ए एच की इसकी पावर रह गई है, कितने एम ए एच की बैटरी की कैपेसिटी है। और अभी मैं इसको रीसेट कर दूँगा तो मेरा फ़ोन जो है ना 100% बैटरी हेल्थ के ऊपर पहुंच जाएगा रीसेट होने के बाद में। सो ये हो गया फेक मेथड। इससे क्या होगा कि सिर्फ बैटरी हेल्थ ही 100% होगी, इससे बैटरी का बैकअप नहीं बढ़ेगा। सो सेकंड प्रोसेस क्या है जो मैंने किया है कि अपनी बैटरी चेंज की है, लेकिन उसके साथ इंपॉर्टेंट बैटरी मैसेज आ जाएगा, वो मैंने कैसे रिमूव किया है चेंज करने के बाद में। सो यहाँ पर मेरी जो ओरिजिनल बैटरी थी ना वो ये वाली थी iPhone 13PRO की, 69% हेल्थ ही थी इस बैटरी की। मैंने सबसे पहले नई बैटरी परचेज़ की, जिसे हम कोर बैटरीज बोल देते हैं। जो कोर बैटरीज होती हैं ना वो बी एम एस बोर्ड के साथ नहीं होती।
ये जो फ्लक्स केबल है ना बैटरी के साथ, इसे बोलते हैं बीएमएस बोर्ड, ठीक है। सो यहाँ पर फ्लक्स केबल के साथ ये तो कनेक्टर हो गया, यहाँ पर बैटरी के साथ एक इसका सर्किट आता है, वो सर्किट हमें ओरिजिनल ही अपनी बैटरी को लगाना है, वो हमें ओरिजिनल सर्किट खोना नहीं है हमेशा, जब तक फ़ोन है मतलब हमें वो सर्किट बचा के रखना है, बैटरी हमें चाहे चेंज कर देनी है, क्योंकि जब हम यूज़ करते हैं फ़ोन को तो ये cell time to time degrade होता है, ये जो बैटरी की पावर जहाँ पर लिथियम आयंस पड़े होते हैं, राइट। सो हमें जो है ना सर्किट ओरिजिनल ही रखना है, पीछे वाली बैटरी चेंज कर देनी है। सो मैंने कोर बैटरी परचेज़ की और फिर सर्किट को मैंने अपनी ओरिजिनल बैटरी से निकाल कर दूसरी बैटरी के ऊपर वेल्ड कर दिया। सो दोस्तों आप वेल्डिंग वगैरह काम जो है ना बाहर से करवाओ तो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर आप देख सकते हो बीएमएस बोर्ड के ये जो सर्किट है ना ये इसके साथ वेल्ड होंगे और फिर आप अपनी बैटरी को अपने फ़ोन में डाल दोगे तो आपकी बैटरी बिल्कुल सेम फ्लॉलेसली काम करना शुरू कर देगी। लेकिन सिर्फ वेल्ड करने से काम नहीं चलेगा, आपको बैटरी हेल्थ रीसेट भी करनी है उसी सेम मेथड से। जैसे मान लो कि मैंने अब बैटरी के साथ अपना बीएमएस बोर्ड वेल्ड कर लिया है और फ़ोन के अंदर डाल दी है, लेकिन फ़ोन के अंदर डालने से पहले मुझे सेम उसी टूल के साथ कनेक्ट करनी है और बैटरी हेल्थ को रीसेट करना है, और फिर जो मेरी बैटरी हेल्थ है ना वो हंड्रेड परसेंट पहुँच जाएगी और मेरे को ये मैसेज भी नहीं शो होगा, important battery message. Battery message मेरे को ये शो हो रहा है कि मेरी बैटरी ड्रॉप हो चुकी है, लेकिन ये शो नहीं हो रहा कि बैटरी चेंज हो गई है। मैं आपको दिखाता हूँ कि चेंज हुई बैटरी का मैसेज अलग होता है और जो जो बैटरी हेल्थ ड्रॉप हो चुकी है उसका मैसेज अलग होता है। सो ये मेरा फ़ोन जो है ना वो चेंज सॉरी बैटरी लो हो गई है, वरना मैं आपको ज़रूर दिखाता कि चेंज हुई बैटरी का मैसेज अलग है और बैटरी हेल्थ ड्रेन होने का मैसेज अलग है। सो, इस तरीके से आप अपनी बैटरी हेल्थ इंक्रीज़ कर सकते हो iPhone 13 की और किसी भी फ़ोन की। आई होप गाइज आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching. इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। Thanks for watching guys, thank you so much.